हेलो दोस्तों, आप सभी का Ugipur Classes में स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में कक्षा नौ के वार्षिक परीक्षा 2023 के गणित के पेपर को हल करने वाले, यहाँ पर देख सकते हैं कोड है ए बीस हज़ार। यहाँ पर ए बीस हज़ार कोड है, तो आपको एकदम रियल पेपर है 2023 का, एकदम सही का सही पेपर है। तो पूरा पेपर आपको देख कर जाना है। अगर आपके पेपर का कोड नहीं मिलता है फिर भी इस पेपर को देख कर जाना है। आपको मैंने जितना पेपर बताया है, जो भी पेपर आ रहे हैं सभी क्वेश्चन सेम से मिलते हैं। मैथ में जितने भी आप सत्तर में सत्तर नंबर प्राप्त कर पाएंगे यदि पूरा पेपर को हल कर लेते हैं। तो कोई भी कोड का पेपर हो, जो पेपर का क्वेश्चन होता है सेम सेम आता है। सभी क्वेश्चन थोड़े मिलते जुलते तो रहते हैं, लेकिन बाकी क्वेश्चन सभी मिलते जुलते रहते हैं, थोड़े डिफरेंट होते हैं। अगर कोड सेम हो जाता है तो सेम वही क्वेश्चन आ जाते हैं, अगर चेंज रहता है तो मिलते जुलते क्वेश्चन आते हैं। तो आप सभी को पूरा पेपर देख कर जाना है, तभी आपको इसका फायदा होने वाला है। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं पहला क्वेश्चन दिया हुआ कि निम्नलिखित में से अपरिमेय संख्या बताना है। तो अपरिमेय संख्या जिसे पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता और उसका मान करणी में नहीं होना चाहिए। तो जैसे देखा जाए करणी में चार तो एक परिमेय संख्या, क्योंकि इसका दो हो जाएगा, इसका तीन हो जाएगा, इसका चार हो जाएगा, लेकिन करणी में तीन क्या है, अपरिमेय संख्या है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, तीन प्लस करणी में दो और तीन माइनस करणी में दो है। यह क्वेश्चन आप देख सकते हैं A square minus B square के सूत्र पर सभी एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, सभी पेपर के कोड में पूछा जाता है। A minus B into A plus B होता है। तीन का स्क्वायर करेंगे तीन, दो का स्क्वायर करेंगे कड़ी का दो हो जाएगा, तीन में से दो जाएगा तो एक आएगा, एक बिल्कुल राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाता है, राइट उत्तर हो जाता है। तीन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं दिया कि zero point three four, zero point three के चार के ऊपर बार है। इस तरह से क्वेश्चन दे तो सिंपली आपको क्या करना है, चौंतीस लिखना है और जिस संख्या पे बार नहीं उसको घटा देना है और इसको जिस जितने संख्या पर क्या हो बार हो उतना नौ लिखना है और जितने संख्या बार नहीं उतना जीरो लिख देना है। तो इन दोनों को हल करेंगे तो कितना आ जाएगा, इकतीस बट्टे नब्बे आ जाएगा। कितना आ जाएगा, इकतीस बट्टे नब्बे आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा, बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद है x square minus four y square, तो इसका भी आप सूत्र मैंने आपको बता दिया, A square minus B square, A minus two y हो जाएगा एक क्वेश्चन में। दूसरे क्वेश्चन में x minus two y या एक्स प्लस टू वाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा, यक्स माइनस टू वाई और यक्स प्लस टू वाई आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो जहां पर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी आपका राइट उत्तर हो जाता है। उसके बाद पांच नंबर क्वेश्चन दिया कि यक्स की पावर फोर, यक्स की पावर तीन, two x square x plus one में यक्स माइनस वन से भाग देने पर शेषफल क्या आएगा। जब भी आपको शेषफल पूछे तो सिंपली क्या करना है, जो संख्या से भाग देना है उसके बराबर जीरो रख लेना है। उसके बराबर जीरो रखेंगे तो सिंपली उसका मान कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो इसमें आपको वन को पुट कर देना है। जैसे कि मैं वन इसमें पुट करता हूँ, कैसे पुट करूंगा, तो यहाँ पर देख लेंगे क्या करेंगे, तो यक्स माइनस वन बराबर जीरो करेंगे तो यक्स बराबर वन हो जाएगा। तो एक का एक की घाते चार करेंगे तो एक आएगा, एक की घाते तीन करेंगे तब भी एक आएगा, और एक की घाते दो करेंगे तो अभी क्या आएगा, एक आएगा, प्लस एक आएगा, प्लस वन आएगा। सबको जोड़ लेते हैं, एक दो दो चार, चार दो छः, इसका शेषफल कितना आ जाता है, छः आ जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। छह नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं दिया हुआ कि पी एक्स बराबर पाँच एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस सात है, तो पी टू का मान ज्ञात करना है। पी टू का मान ज्ञात करने के लिए जहां पर यक्स है वहां पर दो रखना है आपको, जैसे पाँच है तो पाँच के स्थान यक्स के स्थान पर दो का स्क्वायर माइनस तीन है तो यहाँ पर रखेंगे दो और इसके बाद सात रखेंगे तो इसका हो जाएगा दो दूने चार, चार पचे बीस माइनस तीन दूने छः और सात हो जाएगा। सात में छः जाएगा तो एक बचेगा और बीस से कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। तो आपका इक्कीस बिल्कुल right answer option number B right उत्तर हो जाएगा। सात नंबर क्वेश्चन यहाँ पर दिया हो कि समीकरण यक्स प्लस तीन वाई बराबर दस को संतुष्ट करने वाला बिंदु कौन सा है, तो इसमें उस बिंदु को रखें जहां पर दस आ जाना चाहिए। जैसे मैंने ऑप्शन ए को पुट किया, ए को पुट करेंगे तो चार और तीन दूना छः, छः चार कितना होता है दस, तो ऑप्शन ए ही आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि किसी रैखिक समीकरण के चर की उच्चतम घात क्या होती है। कोई भी रैखिक समीकरण दिया रहे उसकी उच्चतम घात कुछ भी हो सकती है, अनंत भी हो सकती है, तो इसका option number D right answer हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाता है, राइट उत्तर हो जाता है। नौ नंबर क्वेश्चन दिया कि पूरक कोणों का युग्म नहीं है, तो पूरक कोण क्या होते हैं, ऐसे दो कोण जिनके दो कोणों का योगफल नब्बे डिग्री के बराबर हो उसे पूरक कोण या कोटि पूरक कोण कहा जाता है। जैसे इस देखो तो पूरक कोण है, ए भी पूरक कोण है, ए भी पूरक कोण है। ऑप्शन नंबर डी क्या है, पूरक कोण नहीं है, तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जब दो कोणों का योगफल नब्बे डिग्री के बराबर उसे पूरक कोण कहते हैं, जब दो कोणों का योगफल एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर उसे समपूरक कोण कहा जाता है। उसके बाद दस नंबर क्वेश्चन दिया हुआ कि अस्सी का प्रत्यावर्ती कोण बताइए। जब भी आपको प्रत्यावर्ती कोण या रिफ्लेक्सिव एंगल पूछे तो सिंपली जो कोण दिया रहे उसमें से तीन सौ साठ को माइनस कर देना। जब तीन सौ साठ को माइनस करेंगे तो दो सौ अस्सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या कौन सा, ऑप्शन नंबर ए वाला बिल्कुल राइट उत्तर हो जाता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितना होता है, तो जो समबाहु त्रिभुज होता है इसका प्रत्येक कोण सिक्सटी डिग्री होता है। कितना होता है, सिक्सटी डिग्री होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट उत्तर हो जाता है। बारह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर दिया कि त्रिभुज एबीसी में ए क्या है तीस डिग्री, बी क्या है एक सौ बीस डिग्री। जैसे मान लीजिए एक त्रिभुज हो गया, यहाँ पर इसका हो गया तीस डिग्री, इसका हो गया एक सौ बीस डिग्री, तो इसका मान ज्ञात करना है। तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर होता है, दोनों को जोड़ेंगे एक सौ तीस और एक सौ बीस तो एक सौ पचास हो जाएगा। जब एक सौ पचास में से हम घटाएंगे कितना एक सौ एक सौ अस्सी, तो सिंपली कितना आएगा तीस डिग्री आपका उत्तर आ जाएगा। कितना डिग्री, तीस डिग्री। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही, ऑप्शन नंबर इसका सी वाला बिल्कुल राइट उत्तर हो जाता है। तेरह नंबर क्वेश्चन दिया कि वृत्त की समान जीवाएं केंद्र पर कोण बनाती हैं, तो जो वृत्त की समान जीवाएं होती है वृत्त पर समान कोण बनाती है, इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही, ऑप्शन वाला डी वाला राइट आंसर हो जाता है। चौदह नंबर क्वेश्चन दिया कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या कहलाती है, तो वृत्त के केंद्र से होकर जाने वाली रेखा को व्यास कहते हैं। ये जो व्यास होती है वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है, तो व्यास क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका राइट उत्तर हो जाता है। उसके बाद कहा है कि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, तो समबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है कड़ी में तीन बटे चार भुजा स्क्वायर, तो ऑप्शन नंबर इसका कौन सा सही, ऑप्शन आप बी बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर दिया है कि त्रिभुज की भुजाएं चालीस सेमी, सत्तर सेमी, नब्बे सेमी है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात के लिए तो यह आपके लिए होमवर्क है, यह आपको उसका उत्तर आपको बता देना है, इसका उत्तर क्या होगा। तो मैं आपको इसका सूत्र बता देता हूं। तो सूत्र होता है ए बराबर रूट में S S minus A S minus B और यस माइनस सी, जहाँ यस बराबर होता है A plus B plus C upon two. यही क्या है, ए का मान बी है, ए सी का मान त्रिभुज की तीनों भुजाएं दी, इससे आप ज्ञात कर लेंगे। उसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन दिया कि गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल 616 सेमी स्क्वायर है तो उसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो गोले का जो क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, क्या होता है four pi r square six one six है। तो सिंपली आप इसको हल करेंगे फोर पाई आर स्क्वायर के आधार पर, तो फोर पाई आर स्क्वायर यानी फोर पाई आर स्क्वायर बराबर सिक्स वन सिक्स। आप क्या इसमें क्या ज्ञात करना है, त्रिज्या ज्ञात करना है। तो आर स्क्वायर बराबर six one six upon four pi का मान बाईस बटे क्या होता है सात होता है, सात होता है। तो इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करके आप इसको हल करेंगे तो आपका उत्तर आर आ जाएगा। तो इसका आप स्क्वायर रूट निकालेंगे आपका मान आ जाएगा। उसके बाद दिया कि शंकु के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है पाई आर, क्वेश्चन में एल प्लस आर होता है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी वाला राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन दिया कि पासा को फेंकने पर चार से बड़ा अंक आने की प्रायिकता क्या होगी। पासा में कितने छह अंक होते हैं, चार से बड़े दो अंक होते हैं, पाँच और छः, केवल या तो आप पाँच है या तो छः, यानी आने की संभावना कितनी होगी दो हो गई और टोटल संभावना छः हो सकती है। दो एक का दो, दो तीन छः, इसकी प्रायिकता कितनी होगी तो एक बटे तीन हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही, ऑप्शन नंबर इसका सी बिल्कुल राइट उत्तर हो जाता है। उसके बाद बीस नंबर क्वेश्चन दिया कि सिक्के को फेंकने पर चित्त आने की प्रायिकता कितनी होगी, तो एक एक बार आने की प्रायिकता होगी, टोटल कितनी है दो है, तो एक बटा दो इसका क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद वर्णात्मक प्रश्न दिया कोई पांच खंड हल करना है, कहा कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, तो इसे p बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं, इसका एक पूर्णांक ज्ञात कीजिए, अथवा आपको इसका क्या करना है गुणनखंड ज्ञात करना है, जो कि काफी सरल क्वेश्चन है, आप इसका गुणनखंड ज्ञात कर लेंगे। उसके बाद फारेनहाइट को सेल्सियस में परिवर्तन करने की समीकरण दिया है, यदि 25 डिग्री सेल्सियस फारेनहाइट पर मान ज्ञात करना है तो सिंपली आपको क्या करना है सेल्सियस वाले मान पर रख देना है, जैसे एफ दिया है बराबर नाइन माइनस पच्चीस अपान पाँच प्लस बत्तीस, तो पाँच एक का पाँच, पाँच पच्चीस पच्चीस और पाँच नौ पैंतालीस, पैंतालीस प्लस बत्तीस जोड़ देंगे, आपका उत्तर फारेनहाइट में आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर चित्र दिया है पी ओ क्यू नाइन्टी डिग्री है और एम परस्पर काटती है, तो सी का आपको मान ज्ञात करना है। इसमें आपको क्या करना है सी का आपको मान ज्ञात कर लेना है। तो यहाँ पर पूरा त्रिभुज दिया है और सिद्ध कीजिए दिया कि अर्धवृत्त पर बना कोण क्या होता है समकोण होता है। इसको भी आपको क्या करना है सिद्ध करना है कि अर्धवृत्त पर बना कोण क्या होता है समकोण होता है। उसके बाद दो नंबर क्वेश्चन दिया कि त्रिभुज का पार का परिमाप 300 मीटर है, उसकी भुजाएं इतनी दी है, तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसका क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया है, इसको आप अच्छी तरह से हल कर सकते हैं। कैसे हल करेंगे, सबको जोड़ लेंगे, तीन एक्स को मानेंगे, इसको पाँच एक्स मानेंगे, इसको सात एक्स मानेंगे और बराबर तीन सौ को कर देंगे, तो क्या हो जाएगा पाँच सात तीन कितना दस, पाँच पंद्रह, यक्स बराबर हो जाएगा तीन यक्स, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा बीस, तो बीस में पुट कर देंगे तो कितना हो जाएगा बीस तीन साठ, बीस पंजे सौ और बीस का गुणा सत्तर में करेंगे तो सात दूना एक सौ चालीस हो जाएगा। तो आप हेरोन के सूत्र से इसका क्या करेंगे क्षेत्रफल ज्ञात कर लेंगे। उसके बाद कहा कि एक सिक्के को पाँच सौ दो सौ पचास बार उछाला जाता है और पाया और पाया गया कि 115 बार चित आता है तो 132 बार पट आते हैं, तो प्रायिकता ज्ञात कीजिए सिक्का के पट आने की प्रायिकता। तो पट बटे क्या करेंगे, पट कितनी बार आया है, पट आया एक सौ पंद्रह बटे दो सौ पचास कर देंगे और एक सौ पैंतीस बटे चित पूछा तो कितना करेंगे दो सौ पचास कर देंगे, इसको हल कर देंगे, आपकी प्रायिकता ज्ञात हो जाएगी।
उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं दिया ए बराबर ए प्लस करड़ी में तीन और ए स्क्वायर बटे वन स्क्वायर का मान ज्ञात करना है। तो सिंपली आपको इसका स्क्वायर ज्ञात कर लेना है और वन अपान तीन करड़ी में प्लस तीन करके हर का परिमेयीकरण करके भी इसका मान आप निकाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इसका क्या करना है, आपको इन दोनों का गुणनखंड कर लेना है, इसका रैखिक समीकरण का आलेख खींच लेना है। और यहाँ पर देख सकते हैं सूत्र दिया हुआ है, बिल्कुल आसान तरीके से सभी क्वेश्चन को आप लगा सकते हैं। इसका आपको इन सभी का उत्तर, इन सभी का जो पार्ट टू में आपको उत्तर इसका मिल जाएगा फुल सोल्यूशन। पहले आप इन क्वेश्चनों को अच्छी तरह से देख लीजिए और बैठकर इन सभी को क्वेश्चन को हल कर लीजिए, तभी आपको इसका फायदा होने वाला है।
यहाँ पर देख सकते हैं ग नंबर क्वेश्चन दिया है, इसको क्या करना है आपको सिद्ध करना है। एबीसी त्रिभुज और डीबीसी दिया है, बीसी दो समद्विबाहु त्रिभुज के है, इसको सिद्ध करना है। वेरी आसान तरीके से क्या कर सकते हैं आप, सिद्ध कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं दिया हुआ इसको चक्रीय चतुर्भुज को सिद्ध करना है और इसको शेष शेषफल प्रमेय की सहायता से ज्ञात कर लेना है। तो इन क्वेश्चनों को आप अच्छी तरह से देखकर क्या करेंगे, ज्ञात कर लेंगे। इन क्वेश्चनों को ज्ञात करेंगे तो आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, तो पूरा पेपर आप अच्छी तरह से एनालिसिस करके और पूरा हल करके जाइएगा, तभी आप अपने एग्जाम में पूरा का पूरा नंबर प्राप्त कर पाएंगे। I hope friend ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब अब मैं मिलता हूँ एक नए पेपर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।